सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। यदि कोई ऐसा कार्य है जो बहुत अटका हुआ है और पूर्ण होने का नाम ही नहीं ले रहा और आप चाहते हैं कि ये कार्य तुरंत हो जाए और उस कार्य के लिए आप घर से बाहर निकल रहे हैं, तो उससे पहले दक्षिण मुखी बालाजी के मंदिर में जाकर पांच पीपल के पत्ते लीजिए। पांच पीपल के पत्ते लेने के बाद में पांच बेसन के लड्डू गाय में गाय के घी से बने हुए, बेसन के जो लड्डू हैं वो गाय के घी से बनाने हैं आपको। पांच पीपल के पत्ते लेने हैं और पांच बेसन के लड्डू गाय के घी में बने हुए और साथ में एक आटे का दीप जिसके अंदर तिल्ली का तेल डला हुआ हो। दक्षिण मुखी हनुमान जी के मंदिर में जाकर आपको इस मंत्र का जाप करना है। ओम नमो हनुमते रुद्र अवताराय सर्वशत्रु संहारणाय सर्वरोग हराय सर्व वशीकरणाय रामदूताय स्वाहा। इस मंत्र का उच्चारण कर लीजिए पांच बार, सात बार या ग्यारह बार, इक्कीस बार, जितनी बार, जितनी भी बार आपका मन हो। इस मंत्र का उच्चारण करके पांच पीपल के पत्तों पर पांच जो बेसन के लड्डू आपने बनाए हैं उन बेसन के लड्डुओं को रख दीजिए और उसके बाद आपको मंदिर के अंदर ही एक आटे का दीप रखना है, उसमें तिल्ली का तेल डालना है। तिल्ली का तेल डालकर एक तिल्ली का तेल डालकर इस मंत्र का उच्चारण करके उन्हें रख दीजिए और जो आपका कार्य है वह बालाजी महाराज से बोल दीजिए। जो भी आपका कार्य होगा बालाजी उसे तुरंत ही संपूर्ण कर देंगे। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमः।